हाय फ्रेंड्स, आज हम sales leads को follow up करने की स्ट्रेटेजी के बारे में जानेंगे, क्योंकि बड़ी मेहनत लगा के आपके marketing एग्जीक्यूटिव या आपके एडवर्टाइजमेंट के थ्रू आपके पास रेफरेंसेस आते हैं या आपके पास leads आती हैं, लेकिन अगर आपने अपनी leads को सही तरीके से फॉलो नहीं किया ना, तो आपका sales कन्वर्जन का जो रेशो है वो बहुत छोटा होने वाला है। अगर हम केवल sales कन्वर्जन के रेशो को बढ़ा देना तो ऑटोमेटिकली बिना marketing को बढ़ाए, बिना प्रमोशन, बिना एडवर्टाइजमेंट को बढ़ाए हम हमारी Sale के वॉल्यूम को बढ़ा सकते हैं। और आप जानते हैं अगर sales बढ़ेगी तो बिजनेस में growth होगी। और आज की इस वीडियो का उद्देश्य भी आपके sales के वॉल्यूम को बढ़ाना है, ताकि आपको मिलने वाला रिजल्ट कई गुना बेहतर हो। तो यहाँ पर ना बड़ी इंटरेस्टिंग बात मैं आप लोगों से आपसे पूछने वाला हूँ, आप सोच समझ के जवाब दीजिएगा। फाइन, मैं आपको पाँच सेकंड का समय दूंगा आपको जवाब देने के लिए। मेरा आपसे प्रश्न है, गाय दूध देती है, यस और नो? One two three four and five. आप में से नाइन्टी परसेंट लोग जवाब कहेंगे हाँ। दोस्तों, गाय दूध देती नहीं है, गाय का दूध तो हमें निकालना पड़ता है। फाइन, आपको बड़ा फनी भी लगेगा आज का ये टॉपिक कि गाय दूध देती नहीं है, गाय के पास दूध होता है, दूध उसकी बॉडी में बनता है, लेकिन वो देती नहीं है। गाय का दूध तो हमें निकालना पड़ता है। लेकिन ध्यान रखना, ये काम मुर्गी के साथ मत कर देना। मुर्गी अंडा देती है, निकालना नहीं पड़ता। फाइन। और तीसरी चीज़ जो है बैल, ये ना तो अंडा देता है ना दूध देता है, हमेशा गुस्से में रहता है। अगर आप इस बैल को भी मैनेज करना सीख जाएंगे ना, तो कोई ना कोई रेफरेंस तो ऐसा ज़रूर देगा जो मुर्गी की तरह या तो आपको अपने आप अंडे दे देगी या गाय की तरह भरा हुआ दूध आपके सामने आएगा, आपको केवल निकालना होगा। है ना मज़ेदार बात? इस बात को मैंने इसलिए एग्जाम्पल के रूप में लिया है ताकि आप जब भी अपने ग्राहक को देखें ना, तो पहले से ही माइंड में बना ले, भाई ये तो गाय है, इसका दूध तो हमें खुद निकालना पड़ेगा। या आप देखते ही समझ जाएंगे ये तो मुर्गी है, आते ही मुझे अंडा खुद दे देगी, मुझे ज़्यादा एफर्ट लगाने की ज़रूरत नहीं है। और ये तो बैल है, लेकिन इस बैल को बिगड़ने नहीं देना है, अच्छे से इसको पुचकार के रखना है ताकि ये या तो गाय से मिलवा दे या मुर्गी से मिलवा दे। फाइन, ये बात बहुत इंपॉर्टेंट आने वाली है। आप जैसे ही अपने ग्राहक को देखेंगे ना, ये तीनों विचार आपके मन में आने चाहिए। अगर नहीं आ रहे हैं ना, तो इसका मतलब आप अब ये समझ ही नहीं पाए हैं कि हम sales को कैसे कन्वर्ट करें। तो चलिए बात करते हैं leads के बारे में। जो ये leads होती है ना बिजनेस की, ये लाने के लिए आपने बहुत प्रयास किया होता है। प्रयास क्या है? आपने प्रमोशन चलाई, आपने एडवर्टीजमेंट चलाई, आपने marketing एग्जीक्यूटिव्स को भेजा, आप खुद भी बहुत सारे एफर्ट्स करते हैं, पर्सनल कॉन्टैक्ट है, और बहुत से लोग तो अपने बिजनेस को प्रमोट करने के लिए सोशल मीडिया में, फेसबुक पर अपने पर्सनल अकाउंट पर भी प्रमोट करते रहते हैं। कहने का मतलब जिस भी तरीके से आप प्रमोशन कर सकते हैं, सारे हथकंडे अपना लेते हैं। और उसके बाद आपके पास आती है कुछ चुनिंदा leads. तो यहाँ पर उन leads को ये समझना बहुत ज़रूरी है, वो गाय है, वो मुर्गी है या वो बैल है। फाइन, जब ये समझ जाएंगे तो आपको एक बात समझ में आने वाली है कि मेरी जो leads है ना, वो तीन कैटेगरी में आ जाती हैं। सबसे पहली कैटेगरी है कोल्ड लीड, मतलब उस व्यक्ति ने आपके प्रोडक्ट को देखा या आपकी सर्विसेज को समझा और आपके पास एक लीड छोड़ दी, मतलब आपसे एक इन्फॉर्मेशन ले ली।
फाइन, उसको वर्तमान में ज़रूरत है या नहीं, भविष्य में ज़रूरत पड़ेगी या नहीं, इसके बारे में आपको कुछ नहीं पता। वो तो केवल एक अंधेरे में चलाया हुआ तीर है जो केवल आपकी कंपनी में, आपकी झोली में आके गिर गया। वो कोल्ड लीड जो है ना, उसका रेशियो ऑफ कन्वर्जन बहुत स्लो होता है, पर ये वो बैल है जो आपको आगे रेफरेंस दे सकता है। फाइन, दूसरी जो लीड होती है वो होती है वार्म लीड। और वार्म लीड में वो लीड आती है, एक व्यक्ति ने आपके एडवर्टीजमेंट को देखा, आपकी marketing को देखा, आपके प्रोडक्ट के बारे में जानकारी ली, अब उसके मन में एक इच्छा पैदा हुई कि मुझे ज़रूरत पड़ने पर ये प्रोडक्ट खरीदना है, जब भी मुझे ज़रूरत पड़ेगी मैं इस प्रोडक्ट को ज़रूर खरीदूंगा। और तीसरी जो लीड है वो है हॉट लीड। जैसे ही आपने उसको आपके प्रोडक्ट के बारे में देखा, आपकी सर्विसेज, आपके ब्रांड के बारे में देखा, उस व्यक्ति को ज़रूरत थी और वो ऐसे ही प्रोडक्ट की तलाश में था और वो deal क्लोज हो गई उसने तुरंत। आपने देखा ना कई बार हमारी कंपनी का सबसे घटिया marketing एग्जीक्यूटिव भी ना, सबसे घटिया, कहते हैं कि इसके बस की तो कुछ करना ही नहीं है, वो भी सेल कर लाता है। क्यों? क्योंकि उसको एक मुर्गी जैसा client मिला जो अंडा देने के लिए खुद ही तैयार था। लेकिन कई बार हमारा जो बहुत एक्सपर्ट होता है ना, वो भी पूरी ताकत लगा देता है, लेकिन तभी के तभी sales क्लोज नहीं होती, क्योंकि वो कंज्यूमर गाय की तरह था। उसको पता था जब निश्चित समय आएगा, जब मुझे ज़रूरत होगी तो मैं डील कर लूँगा। लेकिन कुछ marketing एग्जीक्यूटिव एवरेज होते हैं, ना तो उनको तेज़ी से client मिलते हैं, ना ही उनको मरे हुए client मिलते हैं, उनको बैल वाले client मिलते हैं। वो कितने भी घोड़े खोल लें, कितनी भी ताकत लगा लें, कितना भी follow up कर लें, उनकी sales लीड कन्वर्ट ही नहीं होती। ऐसे में वो क्या करते हैं, अपने client को ना कुछ उल्टा सीधा बोल देते हैं या मिसबिहेव कर देते हैं, जिसकी वजह से वो व्यक्ति बिगड़ जाता है। और कई बार तो अगर लोग बिगड़ जाएं ना, तो वो सोशल मीडिया गूगल अकाउंट पर जाकर आपके बारे में उल्टा सीधा लिख देते हैं, गलत कमेंट कर देते हैं, जिसकी वजह से आपकी छवि खराब हो जाती है। आपसे पूछता हूं, क्या आप ऐसे रेस्टोरेंट में जाएंगे जिसका रिव्यू में 90% लोगों ने रिव्यू डाल रखा हो कि बेकार रेस्टोरेंट है, अच्छे सर्विस नहीं है, टेस्ट अच्छा नहीं है, लोकेशन अच्छी नहीं है, एटमॉस्फेयर अच्छा नहीं है? नहीं जाएंगे ना। बिना उस रेस्टोरेंट को चेक किए भी आपने उस रिव्यू के आधार पर मन बना लिया कि मैं जाऊँ या ना जाऊँ, है ना। तो ऐसे ही बहुत सारे जो बैल जैसे हमारे client है ना, जो leads हैं, उसको भी प्रॉपर पुचकार के रखना, प्यार से follow up करना है। तो ये हम लीड जो हमारी तीन तरह की हैं, आपकी कोल्ड लीड, हॉट लीड और वार्म लीड, इन्हीं कैटेगरीज में हम हमारी लीड को बांटते हैं। ज़रूरत है केवल ये समझने की कि steps ऑफ follow up क्या होने वाले हैं, क्या ऐसे हम चरण अपनाएं जिसकी वजह से हमारा sales का कन्वर्जन बहुत बेहतर आए। फाइन, sales कन्वर्जन से रिलेटेड ना बहुत सारे Videos मेरे इस चैनल पर दिए हैं, मेरा रिक्वेस्ट है उनको आप ज़रूर देखें, आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट होने वाला है। Sales एंड marketing स्ट्रेटेजी की वीडियो को देखें, साथ ही साथ आप ये भी देखें कि बिजनेस का ऑटोमेशन कैसे करना है। फ्रेंड्स, अगर growth चाहिए तो ऑटोमेशन की ज़रूरत है, लेकिन आज हम बात कर रहे हैं follow up की स्ट्रेटेजी के बारे में। तो सबसे पहला follow up दूसरा follow up, तीसरा follow up, चौथा follow up और पांचवा follow up कब होगा। ये मैंने 1 2 3 4 5 इसलिए लिखा है क्योंकि जब बहुत सारी कंपनीज के sales team से मैंने बात की ना, तो किसी ने कहा मैं 10 बार फॉलो करता हूँ, किसी ने कहा 15, किसी ने 50, किसी ने 90 बार तक भी कहा। लेकिन दोस्तों आपको follow up केवल 5 ही बार करना है। सबसे पहली बार जब कोई भी लीड आपके पास आए तो सबसे पहले आपकी इंफॉर्मेशन, आपके प्रोडक्ट या आपके सर्विसेज की इंफॉर्मेशन उस client के पास तक पहुंच जाए, इसको हम follow up नंबर 1 कहेंगे। ध्यान से समझिएगा, follow up नंबर 1 का मतलब आपके प्रोडक्ट या आपके सर्विसेज या आपके ब्रांड की इंफॉर्मेशन कंज्यूमर तक पहुंच जाए, उसको कहेंगे हम पहला follow up. कभी भी ये मत कहना कि जब मैंने कॉल मिलाया स्विच ऑफ था, कॉल मिलाया not reachable था, कॉल मिलाया बिजी था, client ड्राइविंग कर रहा था, client खाना खा रहा था, client ने कहा कल कॉल करना, ये follow up है ही नहीं। पहला follow up कब है? जब आप अपने प्रोडक्ट की इंफॉर्मेशन कंज्यूमर तक पहुंचा दें। दूसरा follow up कब माना जाएगा? जब आप कंज्यूमर की ज़रूरत को समझें। आपने सारी उसकी नीड्स को समझ लिया कि आपके प्रोडक्ट की जो इन्फॉर्मेशन आपने उसको दी है, जो जानकारी उसको दी है, उससे संबंधित उसको क्या प्रोडक्ट आपका चाहिए, उसकी नीड क्या है, आपको आइडेंटिफाई करना है अपने client की नीड का। जब आप अपने कंज्यूमर की नीड को समझ जाएं तो समझ लीजिए सेकंड लेवल ऑफ follow up हमारा कंप्लीट हो गया है। उसके बाद इंपॉर्टेंट है Q and A, question and answers. आपने क्या ऑफर किया, कंज्यूमर क्या चाहता है, उसके आधार पर उसके मन के क्या प्रश्न हैं, जैसे कॉस्टिंग कितनी होगी, डिलीवरी कब होगी, प्रोडक्ट क्वालिटी क्या होगी, प्राइस में कितना हम लोग बार्गेनिंग कर सकते हैं, वो सारी चीज़ें, sales कैसे होगी, सर्विस कैसे होगी, कितना ड्यूरेशन उसका रहेगा, कब तक चलेगा, मतलब आपके प्रोडक्ट से संबंधित जो भी प्रश्न उसके मन में हैं इंक्लूडिंग कॉस्टिंग, वो सारी इंफॉर्मेशन आप अपने कंज्यूमर को दे दें, उससे समझ लें और इन क्वेश्चंस को हम आपस में डिस्कस करके फाइनलाइज तक ले जा सकें। तो समझ लीजिए follow up नंबर 3 कंप्लीट हो जाता है। फोर्थ follow up जब माना जाएगा जब हम deal के लिए मीटिंग फिक्स कर लें। deal के लिए मीटिंग फिक्स करने का मतलब है वो कंज्यूमर आपके प्रोडक्ट की इंफॉर्मेशन ले चुका है, अपनी ज़रूरत को आपको समझा चुका है, उस ज़रूरत के आधार पर आपके क्या क्वेश्चन क्वेरीज हैं वो सब सॉल्व हो चुके हैं। अब वो कंज्यूमर आपसे मिलना चाहता है कि yes now I am ready to buy your product, तो आप मुझे इसकी deal के बारे में बताएं, कब मिलें, कैसे बात करें, कब फाइनल करने के लिए हम बैठ सकते हैं। और लास्ट follow up जब होगा जब आप deal को क्लोज कर लें। और close deal कब होगी? जब आप उनके सभी प्रश्नों के जवाब ठीक तरीके से दे पाएंगे। और जैसे ही deal क्लोज होती है, बहुत सारे लोग क्या करते हैं, यहाँ पर एक बहुत बड़ा लूप होल है, जैसे ही वो deal क्लोज करते हैं ना, वो सोचते हैं मेरा sales का काम अब खत्म हो गया।
मैंने एक लीड को कन्वर्ट कर दिया इनटू the sale. अब वो सेल मेरे लिए कोई काम की नहीं है, वो व्यक्ति मेरे लिए किसी काम का नहीं है। फ्रेंड्स ध्यान रखना, यहाँ पर ज़रूरत है किस किस चीज़ की, अपसेलिंग की। अगर आप अपसेलिंग के बारे में नहीं जानते हैं तो पिछला वीडियो एक ज़रूर देख लें जहां पर मैंने sales की स्ट्रेटेजी में अपसेलिंग के बारे में बताया है। अपसेलिंग के साथ साथ क्रॉस सेलिंग की, क्रॉस सेलिंग का भी इंफॉर्मेशन आपको उसमें मिल जाएगा। उसके बाद जो इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा वो है रिपीट ऑर्डर की, कि भाई आपका कंज्यूमर आपसे डील कर चुका है, मतलब ये एक लॉयल कस्टमर आपका बन जाए, उसके लिए ज़रूरी है कि आपका कस्टमर रिलेशनशिप बहुत बेहतर हो। रिलेशनशिप डेवलप करने के बाद साथ साथ आप उसको अप सेलिंग, क्रॉस सेलिंग और रिपीट ऑर्डर ले सकते हैं। और अगर आपका client आपको रिपीट ऑर्डर दे रहा है तो इसका मतलब he is one of the satisfied client of your organisation, वो आपकी ऑर्गेनाइजेशन का सबसे सेटिस्फाइड client है। एंड आस्क फॉर रेफरेंस। अब आप इनसे जब रेफरेंस मांगेंगे ना तो ये आपको ऐसे टॉप मोस्ट लोगों के रेफरेंस देगा जिनको उस तरह के प्रोडक्ट की ज़रूरत है। जैसे एग्जाम्पल के रूप में आपको मैं बताता हूँ, हम लोग स्टेनलेस स्टील मॉड्यूलर किचन बनाते हैं, तो हम अप सेलिंग कैसे करते हैं? हम सबसे पहले जब किचन बनाते हैं तो पहले कंज्यूमर का बजट समझते हैं। बजट के हिसाब से हम उसके रिक्वायरमेंट्स को समझते हैं। फॉर एग्जांपल उसने कहा भाई दस बाई दस का किचन है मेरा साइज़, तो हम सारी उसकी रिक्वायरमेंट्स को समझते हैं, क्या क्या उसको गैजेट्स चाहिए, क्या अप्लाइंसेज चाहिए, क्या क्या फीचर्स किचन में चाहिए, क्या क्या स्टोरेज चाहिए, कितनी ड्रॉर्स चाहिए, सब कुछ मतलब जो हमारा पार्ट ऑफ टेक्निकल है वो सब कुछ समझते हैं और उसके आधार पर उसका एक बजट समझ लेते हैं। फॉर एग्जाम्पल उसने कहा मेरा चार से पाँच लाख रुपए का बजट है, तो चार से पाँच लाख का बजट client ने बताया, तो पहला हम उसको डिज़ाइन देते हैं, इसमें बहुत सारे एमिनिटीज़ देते हैं और वहाँ पर चार साढ़े चार लाख की कॉस्टिंग देते हैं। अब इसका पाँच लाख का बजट है, या फिर हम अप सेलिंग का फार्मूला लगाते हैं कि सर आप यहाँ पर ये माइक्रोवेव अवन बिल्ट इन ले सकते हैं, आप यहाँ पर डिश वॉशर ले सकते हैं, आप यहाँ पर बिल्ट इन रेफ्रिजरेटर ले सकते हैं। ऐसी बहुत सारी ऑप्शंस उसको बताते हैं और धीरे धीरे अपग्रेड करते करते उसको साढ़े पाँच लाख के बजट पे, छः लाख के बजट पर ले जाते हैं। और जैसे ही वो client उस बजट पर आता है, deal क्लोज करता है, तो deal क्लोज करने के बाद सेकंड जो हमारा स्टेप है, बजट और deal क्लोज करने के बाद हम यहाँ पर अप सेलिंग कर देते हैं और उसके बाद काम शुरू होता है क्रॉस सेलिंग का। और मैंने आपको क्रॉस सेलिंग का बताया था, नहीं देखा है आपने तो एक वीडियो क्रॉस सेलिंग के ऊपर मैंने पूरा दिया हुआ, उसको ज़रूर आप देखें, आप समझ जाएंगे कि बड़े बड़े ब्रांड sales बढ़ाने के लिए क्या करते हैं। क्रॉस सेलिंग हम कैसे करते हैं? सर आपने इतना बेहतरीन किचन बनवाया है तो आपकी बाथरूम वैनिटी भी स्टेनलेस स्टील की होनी चाहिए। किचन में तब भी पानी का कम इस्तेमाल होता है, लेकिन बाथरूम में सबसे ज़्यादा पानी का इस्तेमाल होता है। वहाँ रस्ट लग सकता है, दीमक लग सकता है, ख़राब हो सकती है, गल जाएगी, लकड़ी की होगी, तो वहाँ पर हम क्रॉस सेलिंग करते हैं क्या? बाथरूम वैनिटी। और वैनिटी पच्चीस तीस हज़ार रुपये से लेकर हम लाखों रुपए तक की वैनिटी बनाते हैं। तो पहला हमने क्या काम किया, कस्टमर के बजट को समझा, वहाँ पर अप सेलिंग किया, अप सेलिंग के बाद में क्रॉस सेलिंग किया। क्रॉस सेलिंग के बाद में जब हम प्रोडक्ट डिलीवर कर देते हैं तो वहाँ बात आ जाती है रिलेशनशिप की। हम वहाँ पर रिपीट ऑर्डर लेने के लिए उनसे रेगुलर बातचीत करते हैं, उनको बर्थडे विश करते हैं, उनको न्यू ईयर विश करते हैं, उनको एनिवर्सरी विश करते हैं।
कई बार हमारी कंपनी के प्रमोशनल गिफ्ट्स होते हैं जो उनके पास हम भेजते हैं, जिससे कस्टमर को ना डिलाइटफुल फील होता है, डिलाइटफुल फील होता है और वो सोचता है कि यार ये कंपनी तो मुझे कभी नहीं भूली है। और जब वो नहीं भूलती है, जैसे ही उस कंज्यूमर कंज्यूमर को और किसी चीज़ की रिक्वायरमेंट होती है, वो तुरंत सबसे पहले हमें रिपीट ऑर्डर देता है। और रिपीट ऑर्डर के साथ साथ हम यहाँ पर उनसे रेफरेंसेस मांगना शुरू कर देते हैं कि सर आपके लिंक में कोई मकान बन रहा है, कोठी बन रहा है, बंगलो बन रहा है, फार्म हाउस बन रहा है, उसका रिनोवेशन हो रहा है, तो प्लीज़ उसका रेफरेंस आप हमें दें। और रेफरेंस मांग, मांग, मांगने की ना एक स्ट्रेटेजी है। जब हम रेफरेंस मांगते हैं तो बंदा एक दो लोगों के नाम दे देता है। हम बोलते हैं सर हमें आपसे पांच रेफरेंसेस चाहिए, if you are my satisfied client तो गिव मी फाइव रेफरेंसेस। फिर वो पांच रेफरेंस हमें देता है। फिर उन लोगों को फिर हम वही बात करते हैं और बताते हैं कि आपका जो मित्र है, आपका जो रिलेटिव है, वो हमारा सेटिस्फाइड client है और पिछले कई वर्षों से हम उनके साथ डील कर रहे हैं। तो यहाँ पर हमें रेफरेंसेस मिलना शुरू होते हैं, इसीलिए हम अपने बिजनेस को growth की ओर बहुत तेज़ी से ले जाते हैं। हमारी कंपनी का जो growth रेशो है ना, वो seventy percent, eighty percent, ninety percent, up to two hundred percent हमारा growth रेशो है। अलग अलग समय पर, अलग अलग महीने में अलग अलग रेशो का growth आता है। अगर आप भी मेटास ओवरसीज लिमिटेड के एसोसिएट पार्टनर बनना चाहते हैं तो आप इस नंबर पर nine two one double zero three triple seven three पर व्हाट्सएप करें आपका नाम, और जैसे आप अपना नाम व्हाट्सएप करेंगे ऑटो आपको ऑटो रिप्लाई में एक मैसेज आएगा। उस मैसेज में बहुत अच्छे से आपको पूरी इन्फॉर्मेशन दी है। लोग क्या करते हैं, काम करने की जल्दबाजी करते हैं लेकिन steps को फॉलो नहीं करते। मेरा आपसे रिक्वेस्ट है, ये नो इन्वेस्टमेंट बिजनेस है, बिना किसी इन्वेस्टमेंट के, बिना पैसे लगाए। जो हमारे शोरूम्स हैं, जो करोड़ों रुपए लगा के बैठे हुए हैं, डीलर्स हैं, लाखों रुपए लगा के बैठे हुए हैं, वो लोग भी जो काम कर रहे हैं वही काम आप एज अ एसोसिएट हमारे साथ मिलकर काम कर सकते हैं, बिना किसी इन्वेस्टमेंट के, बिना किसी लाइबिलिटी के, बिना किसी ऑपरेटिंग कॉस्ट के। ज़रूरत क्या है, नंबर nine two one double zero three triple seven three पर व्हाट्सएप करें आपका नाम, और जो भी steps आपके पास आ रहे हैं उन steps को फॉलो करें। फ्रेंड्स, लोग steps को फॉलो करने के बाद ना अपने आप को ट्रेन नहीं करना चाहते, समय नहीं लगाना चाहते। जब आप किसी भी व्यापार में, किसी भी काम में, किसी भी लर्निंग में समय लगाएंगे तो आप उन चीज़ों को बेहतर तरीके से सीख पाएंगे। इसीलिए मेटास ओवरसीज लिमिटेड के स्टेनलेस स्टील मॉड्यूलर किचन कंपनी के अगर आप एसोसिएट पार्टनर बनना चाहते हैं तो सबसे पहले सारी इन्फॉर्मेशन लें, ट्रेनिंग लें, चीज़ों को सीखें, समझें, ताकि तभी आप अपने कस्टमर को ठीक से समझा पाएंगे। और इस follow up की स्ट्रेटेजी को जो मैंने आज आपको यहाँ पर बताई है, यही follow up की स्ट्रेटेजी आप अपने बिजनेस में भी लगा सकते हैं और एज ए एसोसिएट पार्टनर बन के हमारे साथ मिलकर भी काम कर सकते हैं। आसानी से हमारे एसोसिएट्स तीस चालीस हज़ार रुपये से लेके चार पाँच लाख रुपए पर मंथ या इससे भी ज़्यादा कमा रहे हैं। आज एसोसिएट्स की टीम तीस हज़ार एसोसिएट्स को पार कर चुकी है और लोग लाखों रुपए में हमारे साथ मिलकर इनकम जनरेट कर रहे हैं। आप भी हमारे एसोसिएट पार्टनर बने और कोई भी प्रश्न यदि आपके मन में हो तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं Dr. Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।